तो क्या ब्रॉक लेसनर और डेनियल कॉर्मियर का मैच हमें क्राउन जूल में देखने को मिल सकता है? और Roman Reigns का आपने वो समर स्लैम का ऑसम कैच तो देखा ही होगा। तो फाइनली Roman Reigns ने उस पर भी अपना रिएक्शन दिया है और bray wyatt को एक बार फिर से स्पॉट कर लिया गया है। Drew McIntyre किसके हाथों से हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होना चाहते हैं? इसके अलावा बात करेंगे Survivor Series के Ticket Sales की। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं wrestle bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं Survivor Series के टिकट सेल से। और हम सब जानते ही हैं इस साल Survivor Series की थीम वॉर गेम्स होने वाली है और इसीलिए फैंस के बीच Survivor Series के लिए काफी हाइप बनी हुई है। और तो और इसका असर हमें Survivor Series के टिकट सेल्स पे भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि Survivor Series almost sold out हो चुका है। wwe ने जो इस शो के लिए टिकट्स अवेलेबल कराए थे वो थे twelve thousand nine hundred fifty five tickets, जिसमें से twelve thousand eight hundred five tickets बिक चुके हैं और अब केवल डेढ़ सौ टिकट बचे हुए हैं, जो कि wwe के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। जब वो इतने टिकट बिकवा सकते हैं तो डेढ़ सौ टिकट तो क्या ही होते हैं। और हम मान सकते हैं Survivor Series का क्राउड पूरा सोल्ड आउट होने वाला है। Bray wyatt की बात करें तो उनके रिटर्न्स के रूमर्स काफी समय से आ रहे हैं और रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग व्हाइट रैबिट का भी खुलासा एक्सट्रीम रूल्स में होने वाला है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली Bray Wyatt ही है। लेकिन उससे पहले ही bray wyatt को स्पॉट कर लिया गया है और आप ये फोटो अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, जहां पर वो अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ हैं। और हमें यहाँ पर ये राइट वाला बंदा कुछ सैमी जेन जैसा दिख रहा है, लेकिन वो सैमी जेन नहीं है बल्कि वो bray wyatt के ही कोई दोस्त हैं। और यहाँ पर bray wyatt काफी अच्छी शेप में लग रहे हैं। उम्मीद तो यही है कि बहुत जल्द हमें उनका रिटर्न देखने को मिलेगा। तो Drew McIntyre से जब एक इंटरव्यू के दौरान पूछा जाता है कि वो अब किसके साथ फ्यूड करना चाहेंगे, तो वो यहाँ पर ब्रॉन स्ट्रोमन का नाम लेते हैं। वो कहते हैं कि वो ब्रॉन स्ट्रोमन के साथ एक स्टोरी लाइन देना चाहेंगे और साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि वो ब्रॉन स्ट्रोमन के साथ काम करने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हैं। तो देखते हैं हमें कभी दोनों फ्यूचर में आमने सामने देखने को मिलते हैं और जब ऐसा होगा तो सच में काफी मजा आने वाला है। इसके अलावा वो अपने हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होने की भी बात करते हैं। वो कहते हैं इतना तो उन्हें पता है कि वो हॉल ऑफ फेम में जरूर इंडक्ट होंगे, लेकिन वो चाहते हैं कि फ्यूचर में सेमस उन्हें हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट करें। और ये शायद उन्होंने इसलिए भी कहा होगा क्योंकि सेमस और उनके बीच बैक स्टेज काफी अच्छी दोस्ती है। तो देखते हैं फ्यूचर में Drew McIntyre की ये विश पूरी होती है या नहीं। तो Roman Reigns और ब्रॉक लेसनर के समर स्लैम वाले मैच में आपने Roman Reigns का वो माइक कैच करना तो देखा ही होगा और उन्होंने कितने सॉफ्टली उस माइक को कैच किया था और उस समय पर वो वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल भी हुआ था। तो इस चीज पर खुद Roman Reigns रिएक्ट करते हैं। रोमन कहते हैं जैसे ब्रॉक लेसनर ने वो माइक फेंका था मैंने तुरंत कैच कर लिया था और ये सिर्फ बेसबॉल की वजह से हुआ था, जबकि वो एक राइट हैंडेड है फिर भी उन्होंने लेफ्ट हैंड से कैच कर लिया था और इसका रीजन रोमन टोटली बेसबॉल को बताते हैं। सो हमारी फाइनल अपडेट ब्रॉक लेसनर के क्राउन जूल के अपोनेंट से जुड़ी है और आपको पता ही होगा रिसेंटली ब्रॉक लेसनर और बॉबी लेस्ली के मैच के कितने रूमर्स आ रहे थे, लेकिन जब से डेनियल कॉर्मियर को सेथ रॉलिंस और रिडल के मैच के लिए अनाउंस किया गया है तब से ब्रॉक लेसनर और उनके मैच के रूमर्स आना शुरू हो गए हैं और लोगों का यह कहना है कि हमें ब्रॉक लेसनर और डेनियल कॉर्मियर का मैच देखने को मिलेगा। लेकिन रेसलिंग ऑब्जर्वर डेव मेल्टजर का भी कुछ ऐसा ही कहना है और उनके अकॉर्डिंग भी ब्रॉक लेसनर के नेक्स्ट अपोनेंट डेनियल कॉर्मियर ही होने वाले हैं और हमें पास्ट में भी इन दोनों की यूएफसी में कन्फ्रंटेशन देखने को मिली थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन दोनों का मैच नहीं हो पाया। तो ऐसे में हो सकता है wwe crown jewel में इन दोनों का मैच करवाने की सोच रही हो और ये काफी बड़ा मैच है तो हम क्राउन जूल में इसके होने की पॉसिबिलिटीज मान सकते हैं। और अगर wwe भी कुछ ऐसा ही सोच रही है तो हमें एक्सट्रीम रूल्स में ब्रॉक लेसनर की वापसी देखने को मिल सकती है और वो सीधा जाकर कन्फ्रंट कर सकते हैं डेनियल कॉर्मियर को। तो देखते हैं डेव मेल्टजर की ये बात कितनी सही होती है। बाकी आज की अपडेट वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना आप ये मैच देखना चाहोगे या नहीं। बाकी मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।